शैलपुत्री माँ दुर्गा का प्रथम रूप है और इनकी पूजा प्रथम दिन होती है। मान्यता है कि शक्ति की प्रथम उत्पत्ति शैलपुत्री के रूप में हुई थी। नवरात्रि के पहले दिन इनकी पूजा की जाती है। माँ के सामने धूप दीप जलाए और देसी घी का दीपक जलाकर माँ की आरती उतारें। इसके बाद शैलपुत्री माता की कथा, दुर्गा स्तुति या दुर्गा चालीसा का पाठ करें। इस दिन माँ को गाय के घी से बने सफ़ेद चीज़ों का भोग लगाएँ। इसके बाद शाम के समय माँ की आरती करें और उनका ध्यान करें। माँ का मंत्र इस प्रकार है, ओम शैलपुत्रे नमः। नवरात्रि का दूसरा दिन माँ भगवती के द्वितीय रूप ब्रह्मचारिणी देवी की पूजा की जाती है। सुबह पूजा के समय अपने हाथों में एक फूल लेकर देवी का ध्यान करें। इसके बाद उन्हें पंचामृत से स्नान कराएँ। फिर फूल, कुमकुम, सिंदूर अर्पित करें। बता दें कि देवी को सफ़ेद और सुगंधित फूल अति प्रिय है। इसके अलावा आप कमल का फूल भी चढ़ा सकते हैं। दूसरे दिन के मंत्र है, ओम ब्रह्मचारिणी नमः। और दूसरा मंत्र दोस्तों यह है, या देवी सर्वभूतेषु माँ ब्रह्मचारिणी संस्थिता। नमस्तस्य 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 नमो नमः। नवरात्रि का तीसरा दिन माँ चंद्रघंटा के रूप की पूजा की जाती है। सबसे पहले देवी के गंगा जल से स्नान कराएँ, इसके बाद धूप, दीप, रोली, फूल और फल अर्पित करें। इसके बाद माँ का ध्यान करें और मन में ओम चंद्र घंटाए नमः का जप करते हुए करते रहें। और ये मंत्र 108 या इससे अधिक भी किए जा सकते हैं। चौथा दिन कुष्मांडा माता को समर्पित होता है और इस दिन रोज की तरह सबसे पहले कलश की पूजा कर माता कुष्मांडा को नमन करें। इसके बाद माँ को जल और पुष्प अर्पित करें। बता दें कि इस दिन पूजा में बैठने के लिए हरे रंग के आसन का इस्तेमाल करें। इस दिन माँ को कद्दू के हलवे का भोग लगाएँ। इस दिन माता कुष्मांडा का मंत्र ओम कुष्मांडाय नमः। और दूसरा मंत्र, या देवी सर्वभूतेषु माँ कुष्मांडा रूपेण संस्थिता नमस्तस्य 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 नमो नमः। पांचवा दिन स्कंद माता की पूजा की जाती है। इस दिन सबसे पहले स्कंद माता की प्रतिभा या तस्वीर स्थापित करें। इसके बाद गंगा जल से शुद्धिकरण करें। चौकी पर मिट्टी, तांबे या फिर चांदी के घड़े में जल भरकर उस पर कलश रखें और देवी का ध्यान करें। स्कंद माता की उपासना करने से मनुष्य की सभी इच्छाएँ पूर्ण होती है। माता स्कंद माता को केला बहुत ही प्रिय है। इस दिन माँ को केले का भोग लगाएँ। और इस दिन का मंत्र है ओम स्कंद माते नमः। या या देवी सर्वभूतेषु माँ स्कंद माता रूपेण संस्थिता नमस्तस्य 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 नमो नमः। छठा दिन देवी कात्यायनी की पूजा अर्चना करनी चाहिए। इस दिन पूजा करते समय लाल या पीले रंग के वस्त्र धारण करें। इसके बाद कात्यायनी देवी की प्रतिमा स्थापित करें और फिर गंगा जल से उसकी शुद्धिकरण करें। इसके बाद माँ के सामने घी का दीपक जलाएं और पुष्प भी चढ़ाएँ। इसके अलावा माँ को पीले रंग के फूलों के साथ कच्ची हल्दी की गांठ भी चढ़ाएँ।
और दूसरा मंत्र माता का यह है, ओम स्कंद माते नमः या देवी सर्वभूतेषु माँ कात्यायनी रूपेण संस्थिता नमस्तस्य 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 नमो नमः। सातवां दिन कालरात्रि की आराधना करनी चाहिए। माँ की प्रतिमा की स्थापना करने के बाद माँ को कुमकुम, लाल पुष्प, रोली आदि चढ़ाएं। इसके बाद माँ को नींबुओं की माला पहनाएं और उनके सामने दीपक जलाकर उनकी पूजन करें। माँ के मंत्रों का जप करें या सप्तशती का पाठ करें। माँ कालरात्रि को लाल रंग के फल अर्पित करें। माता कालरात्रि को गुड़ या उससे बनी चीजों का भी भोग लगाइए। और उस दिन का मंत्र है ओम कालरात्रे नमः या या देवी सर्वभूतेषु माँ कालरात्रि रूपेण संस्थिता नमस्तस्य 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 नमो नमः। नवरात्रि का आठवां दिन महागौरी को प्रिय है और पूजनीय है। इस दिन सबसे पहले लकड़ी की चौकी या मंदिर में महागौरी की प्रतिमा को स्थापित करें। इसके बाद चौकी पर सफेद कपड़ा बिछाकर उस पर महागौरी यंत्र की स्थापना करें। महागौरी की पूजा करते समय पीले या सफेद रंग के वस्त्र धारण करें। महागौरी को हलवा और चने का भोग लगाएं। और इनका मंत्र है ओम महागौरे नमः। अब सिद्धिदात्री जो है माता जगदम्बा का ये रूप पूर्ण स्वरूप है। पहले दिन जो पूजा अर्चना शैलपुत्री के रूप में की गई थी वही सिद्धिदात्री के रूप में आकर पूर्ण हो जाती है। इस दिन सबसे पहले कलश की पूजा और पूजा स्थल पर सभी देवी देवताओं का ध्यान करना चाहिए। इसके बाद माँ के मंत्रों का जाप कर उनकी पूजा करनी चाहिए। माँ सिद्धिदात्री को मौसमी फल, पूरी, खीर, नारियल, चना और हलवा का भोग लगाना चाहिए। उनका मंत्र है ओम सिद्धिदात्री नमः या या देवी सर्वभूतेषु माँ सिद्धिदात्री रूपेण संस्थिता नमस्तस्य नमस्तस्य नमो।